जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग NCLT के बारे में बात करेंगे कि NCLT क्या होता है, कैसे काम करता है, इसे क्यों लाया गया था, इसकी आखिर क्या जरूरत पड़ गई थी। क्योंकि हम लोग Share Market से जुड़े हैं और कंपनी के बारे में नॉलेज रखते हैं तो यह भी जानना जरूरी है, क्योंकि NCLT भी कंपनियों के लिए ही बनाया गया है, उसके विवादों को सुलझाने के लिए। तो आइए उसके बारे में जानते हैं। देखिए, NCLT को लाने से पहले भारत में Insolvency and Bankruptcy Code लाया गया था। यह कोड आया था 2016 ईस्वी में। और जब हम कोड की बात करते हैं तो कोड किसी भी एक्ट से ऊपर होता है, बहुत ऊपर होता है। और Insolvency and Bankruptcy Code को दो भागों में बांटा गया है, एक है रेगुलेटर्स और दूसरा है एडजुडिकेटर्स। रेगुलेटर्स है IBBI अर्थात Insolvency and Bankruptcy Board of India, जो यह एडजुडिकेटर्स को रेगुलेट करता है। एडजुडिकेटर्स को दो भागों में बांटा गया है, NCLT और DRT। NCLT के बारे में हम लोग आगे पढ़ेंगे। फिलहाल DRT को समझ लीजिए। DRT अर्थात डेप्ट रेगुलेटरी tribunal. Tribunal वह होता है जो वह संस्था होती है जो कंपनियों के विवादों को सुलझाने का काम करती है। तो स्पेशली जो डेप्ट से रिलेटेड विवाद होते हैं उसको DRT सुलझाता है, और बाकी जो अन्य विवाद होते हैं जैसे सेबी किसी कंपनी को S M G S M list में डाल दिया, बहुत दिन तक नहीं निकाला, ये सब विवाद NCLT सुलझाता है। तो आपने Insolvency and Bankruptcy Code के बारे में अच्छे से समझ लिया। अब हम लोग NCLT के बारे में बात करते हैं। देखिए, NCLT का फुल फॉर्म होता है नेशनल कंपनी लॉ tribunal. इसके अंतर्गत इतनी बातें आती हैं, उसके बारे में एक एक करके ध्यान से समझिए। NCLT की स्थापना हुई थी 1 जून 2016 ईस्वी को और इसे कंपनी एक्ट 2013 के अंतर्गत बनाया गया था। और यह जो NCLT कानून बना, इसके लिए special Insolvency and Bankruptcy Code आया था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। इसी कोड के अंतर्गत इसको कंपनी एक्ट में आ, बनाया गया NCLT को। अब समझिए, NCLT जो है एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है। क्वासी अर्थात अर्ध न्यायिक संस्था है, क्योंकि NCLT सिर्फ कंपनियों के विवादों को ही सुलझाता है, बाकी तो कोई मामला, अब जैसे हम लोगों को कोई लड़ाई झगड़ा होता है, कोई विवाद होता है, तो अपने जो जिला स्तर पर कोर्ट होते हैं जिसे सत्र न्यायालय बोलते हैं, या राज्य स्तर पर जो बहुत बड़ा कोर्ट होता है उसे हाई कोर्ट बोलते हैं, इस सब में जाते हैं। लेकिन कंपनियों के जो स्पेशल विवाद होते हैं वो NCLT में जाते हैं। अब NCLT जो है कंपनी के dispute को सुलझाता है। कौन कौन से dispute को सुलझाता है उसके बारे में समझिए। जैसे मान लीजिए किसी कंपनी को 31 तारीख को कुछ रुपये लौटाने हैं, नहीं लौटा पाया तो और उस पर कोई मुकदमा ठोक दिया या कुछ हो गया, तो वो विवाद को लेकर वो NCLT के पास जाता है। इसके अलावा सेबी से रिलेटेड जितने कंपनियों के इशू होते हैं, सेबी किसी कंपनी को बहुत दिन तक ASM या GSM list में डाल कर रखा है, बाहर नहीं निकाल रहा है, या और भी जो दूसरे तरह के इशू होते हैं उसको कंपनियां NCLT के पास लेकर जाती हैं और NCLT उसका समाधान करता है। तो NCLT स्पेशल कंपनियों के लिए बनाया गया ताकि जो भारत की अन्य कोर्ट है उस पर ज़्यादा बोझ न पड़े। तो उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे और वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है इससे रिलेटेड तो हमसे ज़रूर पूछिए, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।